दोस्तो अगनिवीर आर्मी रैली भरती को लेकर ओफिसल नोटिफिकेशन जारी कर दिये गए हैं इसमें पूरी जनकारी आ चुकी है कि आप सभी का जो ऑनलाइन अपलाई है और कब से कब तक चलने वाले हैं कौन कर्णिटेट फॉर्म को फिल कर सकते हैं उनकी योगिता क्या होनी चीए पातरता क्या होनी चीए उन तमाम जनकारी को इस विडियो में हम आपको बताने जा रहें इसलिए आप इस वीぎो नार्मी के ऑफिसल वेबसाइट पर है इनके ही वेबसाइट पर आएंगे तो एक पॉप-प आपको चलता हुआ देखनों को मिलेगा जिसमें बताया गया है कि आप सभी का जो रही स्टार्ट होने जा रहे हैं इसका डेट वैसे आज चुका है आपको हम बता दे इससे जूरी पूरी विस्तिरित जनकारी हमारे ओफिसल वेबसाइट ओनलाइन अपडेट एस्टियम डॉट इन पर आएंगे तो मिल जाएगा आर्मी अगनिवीर रेकुप्मेंट दोहजार चौबिस से जूरी पूरी जनकारी यहां पर आप देख पहाएंगे आपको बता दे ओनलाइन अपलाई जो होगा आठ फरवरी दोहजार चौबिस से स्टार्ट होंगे 21 मार्च दोहजार चौबिस तक आपके आविदन परकिरिया चलने वाले हैं तो पूरी जनकारी पहले समझते हैं कि आपकी जो क्वालिफिकेशन है क्या होगी आपकी हाइड क्या होने चाहिए रर्न जनकारी बताते हैं जैसे इसके ताहत कई परकार के पोश्ट रखे जाते हैं पहला जो पोश्ट है अगनिवीर जेनरल डूटी करा इसमें जो कैनिडेट अपलाई करना चाहेंगे उनका कम से कम दस्वी पास होना चाहिए दस्वी में सभी सब्जेक्ट मिलाकर आपकी 45 परत था वही बात करें यही टेक्निकल के लिए अगनिवीर टेक्निकल के लिए जो कैनिडेट फॉर्म भर बायेंगे उनका क्वालिफिकेसर इंटरमेडियर पास होना चाहिए साइंस से आपने पास किया होगा जिसमें अपने फिजेक्स कमेश्ट्री मैथ इंगलिस पढ़ा पास किया होगा और जो होगा मिनिममम उनका जो नबर इंगलिस मैज साइंस में जो है 40 परतेसत है और उन्होंने 2 साल का कोई ITI कोर्स किया होगा इन सब ट्रेडों में फिर भी ओ इस पोस्ट के लिए फॉर्म को फिल कर सकता है तो यह आपने समझा है इसमें भी एज आपका सेम है सारे 17 साल से लेकर 21 साल तक आपकी जो है एज रखी गई है वही अगनिव अर्ट होर्ण से होज़िसे आर्ट हो कोई दिकत नहीं है फॉर्म को फिल कर सकता है 12 वी में आपका 60 परतेसत जो है नंबर होने चाहिए और सभी subject में जैसे जो subject है उसमें 50% से कम number नहीं होना चाइए किसे में अगर मालेजे किसे का 70 आ जाता है किसे में 50 ही आ गया किसे में 55 आ गया तो इस परकार भी चल सकता है लेकिन 50% से कम आपका number नहीं होना चाइए तो form को आप इस post के लिए भी भर सकते हैं सारे 17 साल से कर 21 साल आपकी जो है उम्र रखी जाएगी वही बात करें ट्रेड मैन के लिए अगर आप हॉम भरेंगे तो सिंपल अगर आप दस्वी पास है तो आप इसके लिए अपलाई कर सकते हैं कम से कम सभी सब्जेक्ट में आपका 33 पर 33 नंबर होना जरूरी है वही एज समाने है सारे 17 से 21 साल इसमें रखे गए है वही यहाँ पर देखेंगे अगरिवे ट्रेड मैन के लिए है जो कि यह दस्वी पास के लिए है एक आठवी पास पर भी बहाली होती है जो आठवी पास किये हुए है 33 पर 37 सभी सब्जेक्ट में नंबर है और एज आपकी सारे 17 साल से 21 साल है तो आप इसके लिए फॉंग को फिल कर सकते हैं अब बात करते हैं फिजिकल एस्टेंडर् क्या होने चाई आपकी जो हाइट होगी वो खिया होगा वो बता दिया गया जैसरे आपकी यह जो सभी पॉष्ट के लिए समानने हैं फाइट की बात करें तो सेंटीमीटर में बता सबकर कोई सबस्क्राइब खिर में चुरह तो एक सब्सक्राइब जो है ये आपका है उसके आपकी मंकलाइरल सुटार सेंटिमीटर बिना फुलाय होना चाहिए और पान सेंटिमीटर का गैप होना चाहिए बिरासे सेंटिमीटर तक आपकी फुला कर होनी चाहिए तो इस परकार है इसमें देखेंगे किसी में आपको 76 से कासी किसी में 77 से बिरासी इसमें बताये गए हैं अब यहां पर फिजिकल में छूट भी दिये गये हैं जैसे कोई लदाक वाले candidate होंगे तो उनको इतना भी height है तो चल सकता है chest इतना आपको बताएगा है तो इन सब area से अगर आप आते हैं तो आपकी जो height है वो कम भी होगा फिर भी चल सकता है बकि इस rally में आपकी height के अलाबे आपकी जो है running भी होती है running 1.6 km का होगा इसके लिए आपको दो group अब दिये गए हैं पहला group यह है कि जो candidate पांच मिनट 30 सेकेंड में अगर 600 मीटर का running complete करता है तो उन्हें 60 नमबर दिया जागा अगर माल लिजिए पांच मिनट 31 से 5 मिनट 45 सेकेंड का समय लेते हैं तो आपको 48 नमबर इसमें दिये जाएंगे push up आपका होगा जो कि 10 बार होगा इसके लिए 40 marks रखे जाते हैं बाकि यहाँ पर आप देखेंगे अगर आप 9 बार push up करना होगा जिक्चक होगा यह भी qualifying nature रखे गए हैं बाकि यहाँ पर salary की जनकारी दिये गए हैं कि जो आपके salary होगी first year 30,000 रुपय होगी जो in hand देखेंगे आपको 20,000 रुपय मिलेगे बाकि जो 9,000 रुपय है आपका contribute होगा और सरकार भी आपके लिए 9,000 रुपय देगी यह पैसा आपको जब 4 साल आपका यह पूरा होगा तो एक बार ही आपको करीब जो है 10,000,000 रुपय आपको एक बार दिया जाएगा क्योंकि यह बहाली ऐसी है कि आपको हो सकता है 4 साल बाद आपको निकाल दिया जाए और सेलेक्शन प्रोसस कैसे होता है तो दिख लिए सेलेक्शन प्रोसस में सबसे पहला काम होगा इसमें रिटेन एक जाम होगा फिर आपका जो फिजिकल एफिसेंसी टेस्ट होता है फिर आपका जो मेजरमेंट होता है वो होगा फिर आपका ट्रेयर टेस्ट होगा फिर डोकु आपको आठ फरवरी को एक डीटेल वीडियो बना कर जयनकारी दे देंगे कि कैसे इसका फॉर्म आपको फिल करना है जिसा आपको कहीं भी कोई परसानी नहीं होगी। दोफ्तों अभी आपने देखा हमने आपको एस्टेप बाई एस्टेप बताया कि आर्मी अगनिवीर रैली भरती जो होने वाली ही इसमें कौन कैनिडेट फॉर्म भर सकते हैं कब से कब तक फॉर्म फिलब की परकिरिया होगी। किस परकार आपके चैनल पर किरिया होगी उन तमाम जयनकारी को हमने आपको बताया। वीडियो अगर आपको पसंद आओ तो इसे लाइक कर दीजिया और इस वीडियो को अपने दुफ्तों के साथ भी सेयर कर दीजिया ताकि वो भी समझ पाया कि किस परकार अगनिवीर रै कर पाया धन्यवाद